नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Spark News में और मैं हूं आपके साथ निधि। तो आज हम बात करेंगे यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस यानी कि यूपीआई के बारे में और उससे जुड़ी उन तमाम खबरों के बारे में जहां ये कहा गया था कि अब यूपीआई के जरिए ट्रांजैक्शन करने पर एक्स्ट्रा चार्ज देना होगा। तो आज के हमारी वीडियो में हम आपको बताएंगे कि क्या सच में अब यूपीआई के जरिए ट्रांजैक्शन करने पर एक्स्ट्रा चार्ज देना पड़ेगा। चलिए शुरू करते हैं। अब आप में से जितने भी लोग डिजिटल पेमेंट करने के लिए यूपीआई का इस्तेमाल करते हैं उन सभी के लिए एक बहुत ज़रूरी और राहत भरी खबर है। अब आपको यूपीआई के जरिए ट्रांजैक्शन करने पर एक्स्ट्रा चार्ज नहीं देना होगा। हालांकि मीडिया में नवंबर 2020 के बाद से ही ऐसी खबरें आ रही थी कि जनवरी से आप यूपीआई के जरिए जितने भी ट्रांजैक्शन करेंगे उन सभी पर एक्स्ट्रा चार्ज लगेगा। ऐसी खबरें आने के बाद UPI Users के बीच काफ़ी चिंताजनक माहौल बन गया था कि अब कोई भी ट्रांजैक्शन करने पर उन्हें एक्स्ट्रा चार्ज देना होगा। तो अब इन्हीं सब खबरों को झूठा साबित करते हुए National Payment Corporation of India यानी कि एनपीसीआई ने इस बात की जानकारी देते हुए बताया कि एनपीसीआई स्पष्ट करना चाहेगा कि जनवरी 2021 से यूपीआई ट्रांजैक्शन के बारे में जितनी भी खबरें आ रही थी वो पूरी तरह से फेक है। 5 नवंबर 2020 की हमारी प्रेस रिलीज का चार्जेस लगाने के डिसीजन से कोई संबंध नहीं है। आपको बता दें कि नवंबर से ही मीडिया की तरफ से ऐसी खबरें दी जा रही थी कि देश भर में एनपीसीआई ने नए साल पर थर्ड पार्टी ऐप के ऊपर 30% कैप लगाने का फैसला किया है। मीडिया की इस खबर के मुताबिक एनपीसीआई के इस नए नियम से google pay, अमेजॉन पे और फोन पे जैसे थर्ड पार्टी ऐप पर असर पड़ सकता है, लेकिन वहीं पेटीएम को इस दायरे से बाहर रखा गया है। हालांकि अब एनपीसीआई ने इस सारी ही खबरों को फेक बताया है और यूजर से ये गुजारिश की है कि ऐसी फेक खबरों पर भरोसा ना करें और साथ ही उन्होंने आग्रह किया है कि पहले की ही तरह बेझिझक यूपीआई ट्रांजैक्शन करते रहें। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक, कमेंट, शेयर जरूर करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि हमारी वीडियोस तुरंत आपको मिलती रहें। नमस्कार।